इस इस पूरी डिसाइड़े, रहा है, समझ में रहे कि नहीं, यह बहुत अच्छी बात है, उसको मैं कहता हूँ, सोल पर्पस, आत्मा का पर्पस से आप जी रहे हो, बागी पूरी दुनिया लाइफ पर्पस से जी रहे है, लाइफ पर्पस का मतलब, कमाना, खाना, पीना, सो लाइफ पर्पस, समझ में कि नहीं, सोल पर्पस मतलब, आत्मा ने जो सोचा है, किसकी भक्ती करना, और किसकी भक्ती करके निर्वाना में जाना, मोक्ष में जाना, यह आत्मा का सोल पर्पस है, समझ में कि नहीं, मैं डॉक्टर बना, यह मेरा लाइफ पर्पस था, मेरे प Healing के उपर ये मेरा Soul Purpose है अब समझ में आ रहे हैं? फरक समझ में आ रहे हैं कि नहीं? काफी बार हम Confused के होते हैं हम क्या करें, उधर जाएं कि नहीं नहीं क्योंके Life Purpose कहीं खीच रहे है Soul Purpose यहां खीच रहे Life Purpose कहता है और है मज़ा करो, जेवन मिला है, मनुष्य का, enjoy कर लो soul purpose के दर छोड़ या बाबा की बक्ती में जो मज़ा है न कहीं बेवी नहीं confusion, dying, wine और divine का है समझने के नहीं कुछ लोग wine पी के मज़ा करते हैं, हम लोग यहां के divine में मज़ा करते हैं बाबा की बक्ती में हमारी मज़ा है है कि नहीं, तो यह चीज है कि आपको पहले तो समझना है कि यहां पे आप क्यू हो और अगर आप हो, तो बाबा आपसे क्या करवाना चाहते हैं, यह अभी आपको मैं समझाता हूँ, आप में से कितने लोगों के पास 4G का मोबाईल है 4G का मोबाईल कितने लोगों के पास है सब के पास है है ना समझ में कि नहीं, सब के पास है 4G का मोबाईल, अब यह मोबाईल में आपको पता है एक फैसलिटी है जिसको कहते है होट स्पॉट पता है आपको उसे क्या होता है, आप दूसरे को connection दे सकते हो समझ में कि नहीं तो बाबा ने अपना hot spot चालू रखा है आप उनके connection में हो और वो आपके जरीए कुछ करुणा फैलाना चाते हैं प्रेम फैलाना चाते हैं इस संसार में आप समझ में आए वो अपना hot spot बन करने वाले नहीं आपकी choice है आपको उनका hot spot यूज करना है या नहीं करना है या आपकी choice है राइट है रख समझ में कि नहीं आप किसी भी तरह से बक्ती के जरीए या प्रेम के या ध्यानवार जिसी भी जरीए आपको उनका hot spot यूज करना है क्यों कि आपकी चेतना की frequency match होती है समझ में कि नहीं आपकी वक्ती username, password है यह तो आपके पास ही है समझ में कि नहीं जितनी जाना वक्ती करोगे connection इतना strong होता है और जितना strong होता है इतने miracles strong होते हैं कितने लोग हैं जिनकी life में miracles हुएं, चमत कार हुएं कि नहीं ऐसा नहीं किसी बाबा थे तब ही जमत कार हुएं, अभी भी हो रहा है क्यों? क्योंकि उनकी चेतना इनके जनम से पहले भी काम कर रही थी, इनके वक्त भी काम कर रही थी, इनके शरीट के जाने के बाद भी चेतना काम करती है, यह चीश 101% है मैं दिल्ली में गुलगाओं में जहां पर मेरा एक सेंटर है वहां पर जब मैं ध्यान कराने जाता हूँ, बाबा का ही सेंटर है तो जब मैं ऐसे लेक्चर देता हूँ तो दीवालों से विबूती आ जाती है और इतनी विबूती जमा हो जाती है तो लेक्चर गतम होने के पाद सब लोग विभूती लेके जाते हैं तेखो वो चमत कर आज भी होता है अब वो मुझे नहीं पता कैसे होता है समझे के मतलब एक चीस हंडेट परसंट है ऐसे जो महात्मा होते हैं ये उनका लक्ष होता है अपनी चेतनाओं से काम करना उनको शरीड से कोई लेना देना नहीं मैं 11 साल पहले जब पहली बाबा को मिला गुरू पुर्णी मा थी और तभी मुझे लगता है देड़ दो लाग लोग आये थे वहां बुटबती में मिलने के लिए और मैं फ्लाइट पकड़के उनका औरा करने के लिए गया था और तब मैंने उनका औरा किया और मैंने उनको अपने हिसाब से थोड़ा बताया कि वह आपके कहीं किड्नी की लेबल एनरजी बीक है थोड़ा आपका हर्ड की एनरजी बीक है तो उन्होंने कहा जो भी है बस मेरे लिए तो मेरे भगते हैं क्योंकि मैंने वो समझा रहा था कि आपकी एनरजी लोग खीचते हैं तो आप कही ना कही अपने आपको प्रोटेक्शन डालो या आप थोड़े लोगों से दूर रहना सब्रब तो उनकी कारुना है कि लेने दो लोग क्या ले रहे हैं एनरजी तो ले रहे हैं क्या फरक पड़ता है तो इस चकर में एक चीज़ मुझे उस दिल समझ में आई कि ऐसे लोग है ना सिर्फ देने की लिए आए हैं उनको और कोई मकसद ही नहीं है दुदिया में सिर्फ देना ही है उनको फिर कुछ भी है उनकी किट्नी फेलो, हार्ट फेलो, लंग्स फेलो कि कुछ भी हो उनको सिर्फ देना ही देना है मतलब एक चीज़ ध्यान में आज आज आपको यहाँ पे रखना है कि अगर आप उनके भगत हो तो 101% आपको भी कुछ तकलीफ है उठानी पड़ेगी जब आप किसको कुछ देने के लिए निकले हो तो तब ये प्रश्णा बाबा से मत करना कि मैं आपकी भग तू मुझे तकलीफ क्यों हो नहीं है जब उनको तकलीफ हुई तो आपको भी तो होगी Right or wrong क्योंकि आपने end destination में तो बाबा का ही डाला है तो जो suffering उनको हुई By default वो suffering आपको भी होगी वो तकलीफ आपको भी होगी समझे के नहीं? मतलब जब हम बोलते ना लोहे को गरम करते हैं तब विगलता है सोने को गरम करते हैं तब वो सोना खेलता है तो इसी तरह से बाबा भी हमारी समय समय पर परिक्षा लेते हैं और कुछ लोग क्या करते हैं डर के मारे या नफरत के मारे लुस्से के मारे छोड़ देते हैं भक्ती नहीं करनी मुझे इतनी बार मैंने मांगा कुछ ने विला छोड़ दो ये वो भी परिक्षा है आपकी लेकिन आप देखते हो कुछ समय के बाद कि नहीं नहीं मुझे भक्ति करनी चाहिए क्यों कि आत्मा तो पहले से संकल्प लेके आया है वो कुछ टाइम तक भटक जाता है लेकिन आत्मा जादा समय तक भटक ने नहीं देगी वापस आपको इनके पास लेके ही आएगी राइट यागा फिर कुछ भी लोग गलत बोलें गलत वीडियो अफवा फैलाई ये फैलाई वो फैलाई आपको कोई फरक नहीं पड़ता क्यों क्योंकि आपके अंदर ये बक्ति है और भक्ति कोई किसी से चीम नहीं सकता ये चीज हंडेड एड बन परसन लिख लो समझ में आने के नहीं शरील कुछ भी हो सकता है mind कितना भी पॉलिउट हो सकता है negative हो सकता है आत्मा और परमात्मा कभी negative नहीं हो सकती ये चीज ध्यान में रखना किसी की भी आत्मा नेगेटिव कि वो गौड का प्रोड़क्ट है गौड का प्रोड़क्ट नेगेटिव नहीं हो सकता माइड इंसान का प्रोड़क्ट है बौडी इंसान की प्रोड़क्ट है कुछ भी बीमारी हो सकती है लेकिन एक चीज हम ये प्रोग्राम हम करने से पहले एक चीज हमें समझना है कि कि किसी का भी मकसद हम तब पूरा कर सकते हैं जब हम फिट हो अगर हमारे शरील में बेदनाएं हैं पीडाएं हैं हम 100% भक्ती नहीं कर सकते हैं तो आपको पहले तो आज यहां यह संकल्ब करना है कि मुझे फिट रहना है मुझे खाने पर कंट्रोल करना है, मुझे सोचने पर कंट्रोल करना है मुझे अन्वांटेड चीजों पर कंट्रोल करना है समझना रहा है कि नहीं तो जैसे आप रोज यह ध्यान करोगे रोज आपकी इंद्रिया पावर्फुल होगी रोज आपके पंचकोष पावर्फुल होगे आपके फाई एलिमेंट्स एर्थ, वाटर, फायर, एर, इथर यह आपके पावर्फुल हो जाएंगे और आपकी प्रेशर है, डायबिटीज है, आपको अस्तमा का प्रॉब्लम है, अर्थ्राइटीज का प्रॉब्लम है, तो आप सेवा कैसे दोगे? मुझे बता सेवा कैसे दोगे? नहीं दे पाओगे, तो पहले बाबा कहते हैं, अपने अंदर फिट्नेस प्रियेटर, क्योंकि वो तो क्या है, वो प्यॉर सोल, प्यॉर माइंड के थे, सिर्फ बॉडी में बीमारी थी, माइंड में बीमारी नहीं थी, हमारा प्रॉब्लम क ठीक है कि नहीं? तो हमें सबसे पहले माइंड को positive करना है, purify करना है, उसी time पे body को भी purify करना है, raw food, vegetables जाना खाना है, पिछली बाद मैंने काफी चीचे समझाई थी लोगों को, कच्छा जाना खाना है, हरी सबजी जाना खाना है, juice जाना पीना है, तो जब आपके अंदर energy बढ़ेगी, तो आप ज़्यादा सेवा दे पाओगे, ना तो आप क्या मोलोगे, थोड़ी सेवा देने के बाद मैं धख जाती हूँ, मैं आ नहीं पाती हूँ, ऐसा होता है न, मेरी दादी 102 years की age में fit थी, सुबह बोली मैं आज जाने वाली हूँ, 8 बजे, और रात को 8 बीमारी, ना कोई दवाई, अपना खुद काम करती थी, सो मैं हमेशा सोचता था, कि लोग ऐसे बोलते हैं, मेडिकल साइंस में भी बोलते हैं, कि सीनियर सीटीजन को और तो बीमारिया होनी होनी है, लेकिन मैं दादी को देखके, कह सकता हूँ, कि जरूरी नी बीमार होना, हम फिटनेस क्रियाट कर सकते हैं, हम अगर अपनी इंद्रियों पर कंट्रोल करें, खाने पीने पर कंट्रोल करें, सोच पर कंट्रोल करें, तो मुझे लगता है, end of the life तक आप फिट रहोगे, आप फिट, आपके फैमिली खुश, भाबा खुश, कि चलो, मेरा बच्चा इत के साथ पिट, और क्या चाहिए, जिसे आपके बच्चे बीमार रेते हैं, तो आपको तकलिफ होती है, आप बीमार को पहएं, तो बाबा को तकलिफ होगी, समझने के नहीं, होगी के नहीं मुझे बताऊ, उनको लगे का रहे हैं, यह मेरे भगते और यह बीमार हैं, वो Health response इसे भी बताते हैं, हमारे जैसे लोगों को यहां बेजते हैं, आपको गाइट करने के लिए, अतवस मैं कहां मॉंबे का रहने वाला, मैं रिशिकेश आया था, इन्हों ने मुझे यहां देरा दुर बुलाया, और आप कहां पे हो, हम एक उसे को पैचानते नहीं हैं, लेकिन यह बाबा का आशिर बात है कि आज हम आपके सामने हैं, समझ में के लिए, तो यह समझ लो कि इनके चमत कार सिफ फिजिकल लेवल पर नहीं होती, कहां से आपको ग्यान देते हैं, कुछ अच्छे WhatsApp से आपको सुबा मेसेज देते हैं, कुछ अच्छे लोग आप उसे मिला देते हैं लेकिन आप उस चीज को पकड़ते नहीं हूँ आपको लगते हैं ये तो ठीक है मुझे तो बाबा की भक्ती कमी है लेकिन ये जरीया है ये तो उनकी लीला है ये तो जविया है कि ऐसे-जेजजस आपको टाइक टाइक पर दे रहे हैं लेकिन आप उसको पकड़ी नहीं है आप सुथे नहीं मुझे योगा में इंटरस्ट नहीं है ये उमर थोड़ी योगा का देगी मुझे हीलिंग में इंटरस्ट नहीं है ऐसा नहीं है बाबा ने किसी को कहीं पे आपके आसपास बेजा है ताकि वो समझते हैं कि आपको अभी इसकी जरौत है जैसे आपको जब लगता है कि आपका बच्चा स्कूल में कमज़ोर है तो आप उसके लिए ट्यूशन कोचिंग क्लास देखते हो के ने आप दुश्वन होती है उसके नहीं हो लेकिन बच्चे को क्या लगता है माँ में स्कूल भी बेशती है एट्यूशन भी बेशती है ये क्या फूड़ा दिद वेकिन आप अच्छे के लिए बहुचते हो न लेकिन जब बच्चा पढ़ लिखके जब नाम कमाता है तो उसको लगता है कि अच्छा हुआ उस वाद उन्होंने मुझे पढ़ाया सब्सक्राइब अब आप सबके वह करते हैं और अगर कोई गलत लोग मिर गए तो यह समझ लो, बाबा चाहते हैं, मैं इसे कर्म कटाओ, उससे काटू नहीं, कर्म कटाओ, हम नॉर्मली क्या करते हैं, सास तक्लिप देती हैं, दूर रहो उससे, बहु तक्लिप देती हैं, दूर रहो, नहीं, कर्म काट के आगे जाना है, उसको काटना नहीं है, उसको तो आप मुझ तक पौच पाओगे इनको आपने छोड़ दिया तो आपके कर्म नहीं कटने वाली है सिंपल है किसी को आवाइट करके थोड़ी कुछ किया जा सकता है तो आपके धाली में जो खाना आया है आपके लाइफ में जो लोग आये हैं ये प्रसाद है उनका और प्रसाद को ठुकराया नहीं करते अपनाया करते है वाई क्या हो? सबज़ में कि नहीं? तो आज के बाद कंप्लिक नहीं करना बाबागो ये सोचना मेरी परिक्षा के लिए लोगों को भेज रहे तकलीफे बेज रहे, संकर्ष करवा रहे, स्ट्रगल करवा रहे सफरिंग करवा रहे, मैं तो करूँ ही, मैं तो भक्ती बार्ट पर हूँ जैसे मीरा ने जहर भी पी लिया, तो भी मरी नहीं क्या फरक पड़ा? इतनी भक्ती स्ट्रॉंग थी तो आपकी भी भक्ती अगर स्ट्रॉंग है, कोई आपका कुछ गलत नहीं कर सकता गलत करने वाला आएगा ना, वो भी विचारा सुदर के चला जाएगा समझने के नहीं? और अगर कभी गलत हो भी गया, समझ लो मेरा करवर कड़ गया चूड़ गया मेरा करवर समझ मेरा के नहीं? तो ये संकल्प बढ़ा करो आज बाबा ने काडियर ऑस्पिटल बनाई, इतनी बाइपास सर्जरी होती है कितने अनात अश्रम हो को सहारा दिया, कितने वाटर प्लांट्स उनोंने किये बतलब कितना बड़ा संकल्प रहा है, आपको नहीं लगता उनको तकलीफ नहीं आई होगी हम तो अपना एक परिवार नहीं चला पाते हैं ये लागों करोड़ों परिवार चला रहे हैं तो कितनी तकलीफ आई होगी? समझ में आरे कि नहीं? मतलब हमें भी उनके रास्ते पर चला आई बले कुछ भी तकलीफ हो, लोगों को भी मदद करनी है लोगों को तोड़ना नहीं छेटना नहीं उनकी बुनाईया नहीं करना उनकी दिंदाय नहीं करना नहीं तो फिर बाबा नाराज हो जाएंगे आप उनकी चेटना से दूर हो जाओगे लेकिन अगर उनको आप मदद करोगे तो हम बाबा के और हरजदी करोगे है ना मन से सेवा करो, शरीड से सेवा करो और आत्मा से सेवा करो जब ये तीन प्रकार की सेवा करोगे तो 101% बाबा 2400 गंटे आपको छोडने वाले नहीं 24 by 7 365 days आपके साथ में है राइट है राट तो हम ये लेक्शर खतम करने के पहले हम ओम साइन शान्ति का ध्यान करवाएंगे इसके पहले किसको कुछ पूछना है Yes I hope सबने enjoy किया सबको science सबज में आ गया ओम का ध्यान कैसे करना ध्यान कितने प्रकार के ध्यान के फाइदे क्या है और ध्यान क्यूं करना चाहिए और हमारी भक्ति कैसी होनी चाहिए ये सब सबज में आ गया मैं यहां कुछ medical subjects के बारे में discuss करने के लिए नहीं आया मुझे भी पता है करके लेकिन मैं यह जाता हूँ कि आपकी बक्ती और strong हो जाए और किसी को आपको जबर्दस्ती भी खीचना नहीं कि नहीं मैं जहां जाती हूं तुम भी चलो शायद उसके संकल्प में वो नहीं है शायद उसकी soul purpose में बाबा नहीं है बाबा बरबर जुद लेते जो जहां पहनो उसको बरवर आपके सामने लेके आएंगे यह family है आपकी soul family है घर पे जो है वो biological family है mix मत करो यह family को यहां रहने दो वो family को वहां रहने दो ठीक है नहीं क्योंकि यहां की बाते वहां करोगे problem होगा वहां की बाते यहां करोगे problem होगा हर चीश को अपने जगा रहने दो ठीक है के नहीं क्यों हम अपना मन खराब करें शरीर खराब करें बीमानिया पैदा करें इसकी उसकी बाते करें, क्योंकि जो बाते करोंगे, वो तरम ये फैलती है, और वो वैसी ही वापस क्रियाएं, प्रतिक्रियाएं होती है, हमें उसम नहीं करना, हमें तो मुक्त होना है, मुक्त होना है कि नहीं? होना है के नहीं? बस, तो फिर क्यों किसी की गिंदा करें, क्यों किसी की बात करें इस वक्त आप जिनकी भी बारे में बाते करते हो, जिनके बारे में भी आप सोच रहे हो इसी वक्त वो इंसान भी आपके बारे में सोच रहे हैं इसी वक्त वो इंसा भी आपके बारे में बाते करना है तो हम ये स्रिल सिला ये ही खतम करें हम किसी को रोक नहीं सकते और हमें किसी को टोकना भी नहीं हमें बस अपने पर काबू रखना है अपने को परिवर्दन करना है आपका जनम, आपका लक्ष अपने आपको परिवर्दन करने के लिए, दूसरे को परिवर्दन करने के लिए आपका जनम बिल्कुल नहीं हुआ, ये चीज पहले तो समझ ले, कि मैं तो उसको सुधार के रहूँगी, मैं तो उसको सीधा करूँगी, उसके लिए आपका जनम नहीं हुआ, समझ में कि नही जैई तो पुछ अपना करम करने हो यशा करेगा वैसा उसको फर्ण मिलनेवाद, बस उसके लिए दुआएं करो कि जल्दी तो बहुत करता है, यह दुआ करो कि जल्दी हो जल्दी करना है है, उसको जल्दी ऐसा सो उसकी जागरु दवस्ता आ जाएं, उसकी चेतना ज़दी बढ़ जाएं, बस ये दुआएं करो, वाकि तो बाबा हैं मदद करने के लिए, आपके पास सोर्स है, सोर्स बहुत स्ट्रॉंग है आपके पास, डिवाइन सोर्स है, बस आपका पहले तो ये न, ये ठीक होना चाहि तो वो काम करेंगे, जिसे आपको होट स्ट्रॉंग से कनेक्शन मिल गया, आप यूट्यूब देखो, या फेस्बूप देखो, या होटसब देखो, कौन रोपता है, कोई नहीं रोपता है, अब आप क्यों पर आप क्या उस सोर्स का, उस एनरजी का, उस ब्लेसिंग का, आ आप तो अच्छा करो, क्योंकि आप, आपको उपर जाके जवाब देना है, उनको जवाब नहीं देना है, आपको जवाब देना है, अपने आपको जवाब देना है, कि आपने बाबा के रास्ते पर चले और आपने लोगों की मदद की कि नहीं, और जब आप सही में अपने अंदर परिवर्तन लाओगे, लोग पूछेंगे, परिया आप कहां जाते हो, मुझे भी कुछ परिवर्तन करना है, वो खीचे चले आएंगे बाबा के पास, आपको उनको खीचना नहीं है, आपके सुमहों में अच्छेतन मन में परिवर्तन आना चाहिए, आप बोल के मत उन अंदर हो गई है, वो शांत हो गए, है कि नहीं, तो वो खुद बखुद आ जाएंगे, राइट याराओ, है ना, अपने अंदर परिवर्तन आप, अपना औरा खुले का आभा मंडल पॉसिटिव होगा, लोग आपके आभा मंडल में खुश होंगे, सुखी रहेंगे, वो आपके साथ यहां तक चले आएंगे, लेकिन अगर आपकी अभा मंडल में कोई दुखी होगा, तो वो आपको रताने क्या पारेंगे, बाबा के पास जाके भी क्या फाइदा हो, आपका तो अभी भी सुभाव नहीं बतला, बोलते की नहीं आपको, किसका आपमान होगा, कि हम क्यों उनका अपमान संग करें, हम अपने अंदर सही में अच्छेतन मन में परिवर्तन लाएं, ध्यान करें, मेटिटेशन करें, और ये अपने अंदर की वीगनेस, जो कमियां हैं, जो खामियां हैं, अपने अंदर, दूसरों की कमियां और खामियां नहीं निकालना, उस विकार है उसको देखने की आज के बाद कोशिश करें द्यान में कि मेरे अंदर क्या है जिसके वज़े से लोग मेरे से खुश नहीं है मेरे अंदर असा क्या है जिसके वज़े से मुझे ब्लड ट्रशर हुआ मेरे अंदर इसा क्या है जिसके वज़े से मुझे डाइबिटेज हुआ अपने आपको पूछो टॉप इत्या बाड़ी अपने शरीर से बात करना शुरू करो आज के बाड़ तीक है I hope सबने enjoy किया हम एंड करने से पहले 5 मिनिट का एक meditation करें और फिर हम प्रिये थैंक यू बड़ी बड़ ओम सही राप